उत्तराखंड में लोकसभा चुनाव के पहले चरण की पांच सीटों पर मतदान जारी है। प्रदेश के तिरासी लाख से ज्यादा मतदाता पचपन प्रत्याशियों का भाग्य तय करेंगे, जिसको लेकर प्रदेश के पोलिंग बूथों पर मतदाता अपने अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं। वहीं उत्तराखंड में चुनावी मैदान में उतरे प्रत्याशियों ने अपने अपने बूथ स्थल पर वोट डाला। साथ ही खटीमा में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने परिवार के साथ मतदान किया और उन्होंने सभी से मतदान करने की अपील की।
मैं सबसे अपील करता हूं कि पहले मतदान करें और उसके बाद जलपान करें। मैंने भी अभी देखा आपने जलपान किया है आपके सामने ही। तो मैं सबसे अनुरोध करता हूं कि सभी लोग, कोई भी ऐसा रहना नहीं चाहिए कि जो मतदान न करे। सबको इस लोकतंत्र के महापर्व में भाग लेना है, ये हमारे लिए बहुत आवश्यक है। पांच सालों में एक बार हमको सरकार चुनने का अवसर मिलता है और ऐसी सरकार चुननी है जो देश दुनिया के अंदर भारत का मान सम्मान तेजी से बढ़ रहा है, उसको और मजबूती देनी है। सशक्त भारत के संकल्प को मजबूत करना है। मोदी जी को तीसरी बार देश का प्रधानमंत्री बनाना है। इसलिए समस्त उत्तराखंड वासियों से मैं अपील करता हूं कि ऐतिहासिक मतदान करें और ऐतिहासिक विजय श्री मोदी जी को दिलाएं।